सो भाई, भारत में जब 100 लोग इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने जाते हैं ना तो 40 लोग इन्हीं का व्हीकल खरीदते हैं। और क्यों ना खरीदें, इनके पास सबसे ज़्यादा ऑप्शन भी अवेलेबल हैं और इनके इलेक्ट्रिक स्कूटर सस्ते भी हैं। हाँ भाई, मैं बात कर रहा हूँ ओला के बारे में, जो इंडस्ट्री का 40 परसेंट का शेयर होल्डर है। और ओला जो है वो सबसे ज़्यादा ऑप्शन आपको देता है, क्योंकि इंडस्ट्री में अभी जो बाकी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स मैन्युफैक्चरर्स हैं वो कोई भी आपको इतने सारे वेरिएंट्स के ऑप्शन नहीं देते हैं। ओला अभी करेंटली छह ऑप्शंस आप लोगों को देता है। तो आज के इस वीडियो में हम उन सारे ऑप्शंस के बारे में बात करने वाले हैं कि उनकी प्राइस क्या है, उनकी रेंज क्या है और सबसे ज़रूरी चीज़ आपके लिए कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर सही रहेगा। सो आशिकों को मेरा सलाम और Dil Toota Biker के चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है। सो भाई, पहला स्कूटर है ओला एस वन एक्स दो किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला वेरिएंट। अब भाई ओला ने कहा था कि ये सबसे सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर होगा, तो भैया इसकी जो कीमत है वो मात्र अस्सी हजार रुपए है और ये वही व्हीकल है जिसका आप सब लोग पिछले दो से तीन साल से इंतजार कर रहे थे। अब भाई क्योंकि इसके नाम में ही दो किलोवाट आवर्स लगा हुआ है, तो इसके अंदर जो बैटरी पैक दिया है वो दो किलोवाट आवर का छोटा बैटरी पैक दिया है, जिससे जो इसकी आईडीसी रेंज है वो 95 किलोमीटर होती है। और अगर मैं एक्चुअल रेंज की बात करूं तो वो आपको 60 से 70 किलोमीटर के बीच मिल जाएगी। इस गाड़ी को फुल चार्ज करने में आपको तकरीबन पाँच घंटे का समय लगेगा, क्योंकि इसके अंदर जो आपको चार्जर मिल रहा है वो साढ़े तीन सौ वाट का मिल रहा है। अगर मैं मोटर की बात करूं तो यहाँ पे आपको छह किलोवाट की हब मोटर मिलती है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको हब मोटर मिल रही है, पीएमएसएम मोटर नहीं मिल रही है। इसकी जो टॉप स्पीड है वो 85 किलोमीटर पर आवर है और 0 से 40 जाने में इसे 4.1 सेकंड का समय लगता है। इसके अंदर आपको 4.3 इंच का एलसीडी डिस्प्ले मिलेगा, जो भाई टच नहीं होगा। ये नॉर्मल सा व्हीकल है बिल्कुल, इसमें कोई भी स्मार्ट फीचर नहीं है। चाबी लगा के आपको गाड़ी स्टार्ट और ऑफ करनी पड़ेगी, ये एप्लीकेशन से कंट्रोल नहीं होगी। अगर मैं कलर की बात करूं तो यहाँ पे आपको सात कलर ऑप्शन मिल जाएंगे, जो ड्यूअल टोन कलर ऑप्शन में अवेलेबल होगी। अब भाई क्योंकि इलेक्ट्रिक स्कूटर इतना सस्ता है तो इसके अंदर आप ये मान लो कि इसमें ड्रम ब्रेक्स आएंगे, इसमें कहीं भी आपको डिस्क ब्रेक नहीं मिलेगा, इसमें आपको अलॉय व्हील्स भी नहीं मिलेंगे, इसके अंदर स्टील रिम्स दिए होंगे। पर अच्छी बात यह है कि डिग्गी जो है वो अभी भी इसके अंदर चौंतीस लीटर्स की ही है, जो अच्छी खासी बड़ी है। और ये ओला का सबसे सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर तो है ही, साथ में हल्का भी है क्योंकि इसका वजन सिर्फ 101 केजीज है। सो भाई अगर आप ओला को म्यूजिक सिस्टम और नेविगेशन के लिए जानते हो तो भाई यहाँ पे आपको निराशा होगी, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे कोई भी स्मार्ट फीचर नहीं मिलेंगे। पर अच्छी बात यह है कि ओला जो है वो उसकी डिलीवरीज जो है वो अप्रैल से स्टार्ट कर देगा। इस गाड़ी के अंदर अच्छी बात यह है कि इसके अंदर फिजिकल की दिया हुआ है, तो अभी ओला के अंदर सॉफ्टवेयर ग्लिचेस बहुत सारे आ रहे हैं, तो वो समस्या एटलीस्ट इस गाड़ी के अंदर तो नहीं होगी। अब भाई जो दूसरा इलेक्ट्रिक स्कूटर है वो पिछले वाले का बड़ा भाई है, ओला एस वन एक्स तीन किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला वेरिएंट।
अब भाई जो इसका जो प्राइस है वो नब्बे हज़ार रुपये है। अब क्योंकि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है तो इसके अंदर आपको तीन किलोमीटर का बैटरी पैक दिया होगा, जिससे जो इसकी आईडीसी रेंज है वो 143 किलोमीटर होगी। अगर मैं आपको एक्चुअल रेंज की बात करूं तो ये आपको 100 से 110 किलोमीटर की एक्चुअल रेंज दे सकती है। इस गाड़ी को फुल चार्ज करने में आपको लगभग साढ़े सात घंटे का समय लगेगा, क्योंकि इसके अंदर जो चार्जर आएगा वो 500 वॉट का चार्जर आएगा। अब हम मोटर की अगर बात कर लेते हैं तो मोटर इसके अंदर छह किलोवाट की होगी और इसकी जो टॉप स्पीड है वो 90 किलोमीटर पर आवर है। जीरो से 40 जाने में इसे 3.3 सेकंड लगेंगे। इस गाड़ी के अंदर भी आपको कोई स्मार्ट फीचर नहीं मिलेगा। इसके अंदर जो डिस्प्ले दिया है वो सेम है। इसके अंदर भी 4.3 का एलसीडी डिस्प्ले दिया हुआ है और इसकी भी डिलीवरी जो है वो अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगी। अब यहाँ पे जो वेट है वो थोड़ा सा बढ़ गया है। इसका जो वजन है वो 108 किलो है, क्योंकि बैटरी पैक जो है वो बढ़ाया है। अब भाई जो तीसरा इलेक्ट्रिक स्कूटर है वो है Ola S one X plus. अब आप पूछोगे भाई ओला एस वन एक्स का चार किलोमीटर बैटरी पैक वाला वेरिएंट यहाँ पे आना चाहिए था। सो भाई प्राइस के हिसाब से Ola S one X plus जो है वो यहाँ पे फिट होता है, क्योंकि उसकी जो प्राइस है वो नब्बे हज़ार रुपये है। अब यहाँ पे इसकी जो प्राइस थी एक्चुअल प्राइस वो नब्बे हज़ार नहीं थी। दिसंबर के पहले इसकी जो गाड़ी की जो एक्चुअल प्राइस थी वो एक लाख दस हज़ार रुपये थी और इस गाड़ी के ऊपर बीस हज़ार का प्राइस कट करा गया था और वो बीस हज़ार का प्राइस कट जो है वो अभी भी चल रहा है। अगर हम लुक्स की बात करें तो ये दिखने में बिल्कुल ओला एस वन एक्स जैसी ही दिखती है, बस कुछ डिफरेंसेस हैं उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे कि इसके अंदर जो डिस्प्ले आएगा वो पाँच इंच का एलसीडी डिस्प्ले होगा और ये भी टच नहीं होगा। एस वन एक्स के अंदर आपको की से गाड़ी को स्टार्ट करना होता है, पर एस वन एक्स प्लस के अंदर आपको की लेस एंट्री मिल जाती है, मतलब कि आप एप्लीकेशन से या फिर डिस्प्ले के अंदर पासवर्ड डाल के गाड़ी को अनलॉक कर सकते हो। साथ ही इसके अंदर कुछ एडवांस फीचर भी एड ऑन हो जाते हैं, जैसे आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल जाती है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिल जाता है, ओ टी ए अपडेट्स मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है और ब्लूटूथ मिल जाता है। बाकी बैटरी, बॉडी और मोटर में कोई भी चेंजेस नहीं है। अब आप लोगों के माइंड में एक चीज आ रही होगी कि ओला एस वन एक्स तीन किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला वेरिएंट और Ola S one X plus जिसकी बैटरी पैक जो है वो सेम है तीन किलोवाट आवर्स, इन दोनों का प्राइस तो सेम है नब्बे हज़ार रुपये, पर फीचर्स में अंतर है, तो भाई हम वो क्यों लेंगे? तो भाई इसका आंसर छुपा है अवेलेबिलिटी के अंदर। Ola S one X plus आपको अभी अवेलेबल है, आप पेमेंट करके स्कूटर बुक कर सकते हो और दस पंद्रह दिन के अंदर, मतलब डिपेंड करता है आप कहाँ पे स्कूटर ले रहे हो, वो आपको मिल जाएगा। जबकि ओला एस वन एक्स तीन किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला वेरिएंट आपको अप्रैल से पहले नहीं मिलेगा, उसकी डिलीवरीज अप्रैल में स्टार्ट होंगी। और उस टाइम पे मेरे हिसाब से Ola S one X plus का प्राइस नब्बे हज़ार रुपये नहीं होगा, वो थोड़ा बढ़ सकता है। भाई चौथा इलेक्ट्रिक स्कूटर है Ola S one X variant के सबसे बड़े वाले भाई, ओला एस वन एक्स चार किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला वेरिएंट। अब इसकी जो कीमत है वो है एक लाख दस हजार रुपये। अब क्योंकि नाम में ही चार किलोवाट आवर्स लगा है तो इसकी जो बैटरी पैक है वो चार किलोवाट आवर्स की है। इससे जो इसकी आईडीसी रेंज निकल रही है वो 190 किलोमीटर से। अब भाई एक्चुअल में तो अगर ये गाड़ी आपको 150 किलोमीटर की भी रेंज दे देना तो इससे बढ़िया ऑप्शन तो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है। पर जिस हिसाब से ओला काम करता है उस हिसाब से भाई मतलब इसकी जो एक्चुअल रेंज होगी वो 120 से 140 के बीच में होगी, बाकी आपके राइडिंग स्टाइल पे डिपेंड करता है। अब यहाँ पे इसको फुल चार्ज करने में आपको लगभग सात घंटे का समय लगेगा, क्योंकि इसके अंदर जो चार्जर आएगा वो साढ़े सात सौ वाट का आएगा। मोटर जो है वो सेम है, छः किलो वाट की हब मोटर दी गई है। इसकी जो टॉप स्पीड है वो 90 किलोमीटर पर आ रही है। जीरो से 40 जाने में से 3.3 सेकंड लगेंगे। इसके अंदर जो डिस्प्ले दिया है वो 4.3 इंच का एलसीडी डिस्प्ले ही है और जो एस वन एक्स सीरीज में आने वाला है ये भी टच नहीं होगा। अब क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा बड़ा बैटरी पैक दिया है तो इसकी जो वेट है वो बढ़ जाता है। इसका जो वेट है वो 112 किलो है। अब भाई अगर हम इन तीनों की बात कर लें एस वन एक्स वेरिएंट्स की, तो यहाँ पे मैं आपको मोटी मोटी चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ पे आपको कोई भी स्मार्ट फीचर नहीं मिलने वाला, चाबी लाए गाड़ी स्टार्ट होगी, बूट स्पेस जो है वो आपको बड़ा मिल जाएगा और सबके अंदर हब मोटर होगी, इसके अंदर पीएमएसएम मोटर नहीं होगी। भाई पांचवा इलेक्ट्रिक स्कूटर है ओला एस वन एयर। अब भाई ओला एस वन एयर वही इलेक्ट्रिक स्कूटर है जिसकी वजह से आपको Ola S one X plus नब्बे हज़ार का मिल रहा है। कैसे, चलो बताता हूँ। एस वन एयर का जो प्राइस है वो एक लाख बीस हज़ार रुपये है। अब एस वन एयर के अंदर बैटरी और मोटर बिल्कुल सेम दी हुई है एस वन एक्स प्लस जैसी ही। इसके अंदर जो बूट स्पेस है वो भी सेम है, मोटर भी इसके अंदर हब मोटर ही लगी हुई है, पर यहाँ पे कुछ एडवांस फीचर एड ऑन हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे आपको जो डिस्प्ले मिलता है वो सात इंच का टच डिस्प्ले मिलता है। एस वन एयर के अंदर आपको जो नेविगेशन मिलता है वो आपको एक्चुअल नेविगेशन मिल जाता है, जबकि एस वन एक्स प्लस के अंदर आपको टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिलता है। अभी जो मूव ओएस फोर का जो स्टेबल अपडेट आया है वो आपको एस वन एयर के अंदर मिल जाएगा। साथ में ही यहाँ पे आपको स्पीकर्स और म्यूजिक कंट्रोल भी मिल जाता है। अब यहाँ पे आपको जो चार्जर मिलता है वो साढ़े सात सौ वाट का मिलता है, तो इससे जो इस गाड़ी को फुल चार्ज करने का जो टाइम है वो पाँच घंटे हो जाता है, जबकि एस वन एक्स प्लस के अंदर पाँच सौ वाट का चार्जर आता है। पर अभी जो है Ola S one X plus के साथ भी आपको साढ़े सात सौ वाट का चार्जर ही मिल रहा है, पाँच सौ वाट का नहीं मिल रहा। पर इस वजह से Ola S one X plus का चार्जिंग टाइम जो है वो कम नहीं हुआ है, चार्जिंग में साढ़े सात घंटे ही लगेंगे। अब यहाँ पे जो कलर ऑप्शन है उसमें एक कलर ऑप्शन और कम हो जाता है। ओला एस वन एयर के अंदर आपको छह कलर ऑप्शंस मिलते हैं। अब यहाँ पे हम ये बात कर लेते हैं कि क्यों एस वन एयर की वजह से आपको एस वन एक्स प्लस के ऊपर बीस हजार रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है। देखिए ओला एस वन एयर का जो प्राइस है वो एक लाख बीस हजार है। एस वन एक्स का जो पहले प्राइस था वो एक लाख दस हजार रुपए था, पर अंतर जो था वो सिर्फ दस हजार रुपए का था। लेकिन दस हजार रुपए एक्स्ट्रा देके आपको एक्चुअल नेविगेशन मिल रहा था, आपको टच डिस्प्ले मिल रहा था, आपको मूव ओएस फोर का अपडेट तक मिल रहा था, जो आपको एस वन एक्स प्लस में नहीं मिलने वाला था। सो भाई जाहिर सी बात है आप एस वन एक्स प्लस क्यों लेते, तो ओला ने यहाँ खेला ट्रंप कार्ड, उसने कर दिया एस वन एक्स प्लस को सस्ता, ताकि पब्लिक के माइंड में एस वन एक्स प्लस और एस वन एयर को लेके जो कंफ्यूजन थी वो दूर हो जाए, क्योंकि अब जो इनके बीच का प्राइस गैप था वो बढ़ गया है। सो भाई लास्ट और बेस्ट ऑप्शन है ओला की तरफ से ओला एस वन प्रो, जो छठे नंबर पे है। अब अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो जो इसकी कीमत है वो एक लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ है।
भाई इसके अंदर तो बहुत सारी चीज़ें एड ऑन हो जाती हैं, अब उसके बारे में हम धीरे धीरे बात करते हैं। यहाँ पे जो बैटरी दी गई है वो आपको चार किलोवाट की मिलती है, जिससे जो इसकी आईडीसी रेंज है वो 195 किलोमीटर से। अगर मैं एक्चुअल रेंज की बात करूं तो वो आपको 140 किलोमीटर के आसपास मिलती है। बैटरी के बड़े होने की वजह से चार्जिंग टाइम भी बढ़ जाता है। जहां S1 Air को आपको फुल चार्ज करने में लगभग पाँच घंटे का समय लग रहा था, वहीं S1 Pro को फुल चार्ज करने में आपको लगभग साढ़े छह घंटे का समय लगेगा। अब S1 Pro की सबसे खास बात यह है कि ये एकमात्र इलेक्ट्रिक स्कूटर है ओला की तरफ से जिसके अंदर आपको PMSM frame mounted motor मिलती है। यहाँ पे आपको हब मोटर नहीं मिलती। बाकी जितने भी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स ओला में आते हैं सब के अंदर हब मोटर लगी होती है जो पहिए के अंदर ही लगी होती है। यहाँ पे S1 Pro के अंदर आपको PMSM motor मिलती है जो बेल्ट के सहारे पीछे वाले टायर से कनेक्ट होती है। तो अगर आप हब मोटर के शौकीन नहीं हो, आपको हब मोटर पसंद नहीं है, सो ओला में आपके लिए ये एकमात्र ऑप्शन है। इसके अंदर 11 किलोवाट की मोटर मिल जाती है, जिससे जो इसकी टॉप स्पीड होती है वो 120 किलोमीटर पर आवर होती है। जीरो से 40 तो ये भाई बहुत तेज जाती है, सिर्फ 2.6 सेकंड के अंदर। और भाई सबसे खास बात ये कि एकमात्र स्कूटर है ओला की तरफ से जिसके अंदर आपको हाइपर मोड मिलता है, क्योंकि बाकी किसी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर में ओला में आपको हाइपर मोड नहीं मिल रहा, वो सिर्फ आपको S1 Pro में मिलता है। बाकी स्कूटर्स में आपको इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं। टेक्निकल चेंजेस होने की वजह से इसका जो कर्व वेट है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। इस गाड़ी का वेट है 116 केजीज। साथ ही ब्रेक्स और टायर्स में भी चेंजेस है। यहाँ पे आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और आगे और पीछे आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं। साथ में इसके टायर्स को भी थोड़ा चौड़ा कर दिया गया है। जो बाकी स्कूटर्स है उसमें सब में 90 बाय 90 12 इंच के टायर आते हैं, इसमें 110 बाय 70 12 इंच के टायर आते हैं। अब इसके अंदर यहाँ पे आपको एक कलर ऑप्शन और कम मिलता है। टोटल जो कलर ऑप्शन अवेलेबल है S1 Pro के अंदर वो पांच कलर ऑप्शन अवेलेबल है। अब ओला S1 Pro जो है वो बाकी सारे ब्रांड्स के टॉप वेरिएंट्स को टक्कर देता है, फिर चाहे वो एथर का 450X Pro हो, बजाज चेतक प्रीमियम हो, आई क्यूब एस टी हो या विडा का we one pro. अब ओला लेने का सबसे बड़ा फायदा जो है ना वो ये है कि ओला अब अपनी बैटरी के ऊपर आठ साल या अस्सी हजार किलोमीटर की वारंटी दे रहा है, जो अभी कोई भी दूसरा ब्रांड जो है वो नहीं दे रहा है। भाई आठ साल अस्सी हजार किलोमीटर बहुत ज्यादा होते हैं। ये सारा खेल उन्होंने एक्चुअल में उन लोगों को टारगेट करके करा है जो पेट्रोल स्कूटर लेने की सोचते हैं, सिर्फ इस वजह से कि इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो बैटरी है वो लंबी चलेगी ही नहीं। सो भाई यहाँ पे उन लोगों को ओला ने टारगेट कर लिया है। इसके अलावा व्हीकल के ऊपर तीन साल या चालीस हजार किलोमीटर की वारंटी होगी जो पहले भी आ रही थी। देखो ओला ने वाकई जिस प्राइस पॉइंट पे जो फीचर्स दिए हैं वो मार्केट डिसरप्ट करने के लिए काफी हैं और यही चीज हमें हर महीने Sales Report में साफ दिख रही है। पर ओला ने प्राइस को कम रखने के लिए बाकी बहुत सारी चीजों में कॉम्प्रोमाइज करा है, जिसकी वजह से कस्टमर को नुकसान हो रहा है, जैसे बुरी बिल्ड क्वालिटी और पुअर कस्टमर एक्सपीरियंस। ऑटोमोबाइल एक ऐसी चीज है जिसका एक्सपीरियंस सिर्फ परचेस करने पे खत्म नहीं होता, और ओला के आफ्टर सेल्स एक्सपीरियंस की यूजर्स ने बहुत ज्यादा कंप्लेंट करी है और यही बैड एक्सपीरियंस की वजह से ही लोग अब दूसरे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स को परचेस कर रहे हैं। वहां पे उनको फीचर्स में बहुत कॉम्प्रोमाइज करना पड़ रहा है, वहां पे उसको प्राइस रेंज के अंदर वो फीचर्स नहीं मिल रहे हैं, पर वहां पे उनको अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल रही है और अच्छा कस्टमर आफ्टर सेल्स एक्सपीरियंस भी मिल रहा है। सो भाई बाकी स्कूटर ब्रांड्स को ये बात समझ में आ गई है कि वो अपने स्कूटर्स के अंदर फीचर्स को ज़्यादा करके अगर प्राइस कम भी कर दें तो भी ओला को टक्कर नहीं दे पाएंगे। तो वो उन्होंने उस जगह पे काम किया जहाँ पे ओला वीक है। उन्होंने अपनी आफ्टर सेल सर्विस और बिल्ड क्वालिटी को स्ट्रॉन्ग कर रखा है। और लास्ट ईयर की Sales Report में ये चीज़ साफ देखी जा सकती है, जहां चेतक जैसा इलेक्ट्रिक स्कूटर जिसमें फीचर्स जो है वो बहुत लिमिटेड हैं और प्राइस जो है वो ओला से ज़्यादा है, पर फिर भी लोग उसे पसंद कर रहे हैं सिर्फ बिल्ड क्वालिटी और रेपुटेशन की वजह से। अगर भाई वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिएगा, कुछ डाउट्स है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा और इलेक्ट्रिक गाड़ी के ऐसे ही वीडियोस के लिए Dil Toota Biker चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।